सुप्रीम कोट ने यूपी मदर्सा एक्ट को बताया सम्विधानिक हाई कोट की फैसले को पल्टा सत्रा लाख छात्रों को रहा है प्रियाग राज के कॉंग्रस नहीता प्रमोत तिवारी का बयान मदर्सा एक्ट को ले कर दिया बयान बादा में केंद्र के चक्कर लगा रहा है अनदात अकिसान खाद केंद्रों के बाहर लगी लंबी लाई विरुखबाद में हिंदू संगठिन दे सौपा टीम को ग्यापन हिंदू नेता अंकित तिवारी की सुरक्ष बढ़ाने ही माँ नमस्कार आज की खबर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साशिक हम है रोतरा शिरुवात करते हैं उत्तर प्रदेश खबरों की मदर्सा एक्ट को और सम्विधानिक बताने वाले इलहबाद हाई कोट के आदेश को सुप्रीम कोट ने रद्ध कर दिया है मदादे प्रियागराज में सर्वच नियाले के उत्तर प्रदेश मदर्सा सिक्षा बोर्ड अधीनियम 2004 के अरसन वधानेक वैधता बरकरार रखने के निरने पर कॉंग्रस नेता प्रमोत्तिवारी का वयान सामने आया है उन्होंने कहा प्यम मोदी और भाचपा धर्म की आधार पर विभाजन और कटौती की बात करते हैं उन्हें इस सबक सीखना चाहिए देश एक रहेगा तब मजबूत रहेगा इस देश के सरवच नेले का सुप्रिम्पूर्ट है मदर्सा आएक तो जिसे सम्धान के खलाफ उत्तर प्रदेश सरकार ने माना था और अलाबाद हाइकों उसे नेरस्ट कर और इसे सम्धान सम्मत पार ये सिकल्विजम के आधार हम सरवच नेले का भी नेरने पूरा में समय लगेगा पर जो उन्होंने इस सम्धिरान कहीं से सम्धिरान गिरोधी बताया था उस नेरने को पलेकने का सम्मान करता हूं सम्मान देता हूं एक बात उनको भी अब सीखना चाहिए माननी प्रदान मंतिजी को और भाजपा के निताओं को जो ये बटोगे कटोगे लड़कियों के वारे में जो अप्मान जयनक कर रहें न ये फैसला उस नारे पर किला मुझा हूं सिश तरीके से सम्विधान के अधिकारों जो स्क्रुनिजम की रख्शा करता है धर्म के अधार के पर प्रदान बंती है और लोग बटने और बटने की वाध इससे सबक देश एक रहेगा तभी मजबूत रहेगा बानना में खाद के लिए केंद्र के चक्कर लगाने को अन्यदाता किसान मजबूर हो गए है बतादे मुक्य मंत्री ने किसानों को खाद बीच समय पर आपूर्ती करवाने के लिए अधिकारियों को निर्देश दिये थे जिसको लेकर खाद केंद्रों के बाहर लंबी लाइन लगी है इस दौरार महिला किसान छोटे छोटे बच्चों को गोध में लेकर खाद केंद्रों के बाहर खाद के लिए लाइनों में बैठने को मजबूर है लेकिन हर रोज निराशा ही हात लग रही है प्रुखबाद के हिंदू संगर्षन के नेता और साधू संतने जिलाधिकारी को ग्यापन सौपा ये ग्यापन हिंदू नेता अंकिर्तिवारी की सुरक्षब बढ़ाने के मांग को लेकर सौपा गया था मदा दे कुछ लोग सोशल मीडिया के माध्यम से अंकेतिवारी को जान से माननी की धमकी दे रहे हैं जबकि अंकेतिवारी ने किसी भी जात और धर्म के लिए पोस्ट नहीं डाली थी फिर भी कुछ मुस्लिम समधाय के लोगों ने अंकितिवारी के खिलाफ एक रपोर्ट दर्च कराई थी हलाकि इसके बावजूद भी अंकितिवारी ने पोस्ट के माध्यम से माफी मांग ली है पीली भीद की महिला ब्लॉक प्रमुख मरॉरी ने भाच्पा के बर खेड़ा वधायक पर आर्थिक और मांसिक रूप से प्रतालित करने का आरोप लगाया है साथ ही बताया कि संगठन के पदादिकारियों को भी वह अपनी समस्या से अवगत करा चुकी है हाला कि वधायक नहीं अपनी उपर लगाय ज़ा रहे आरोपों को गलत बताते हुए ब्लॉक प्रमुख द्वारा इन्हें साबित करने की बात कही है वही कहा कि लगाये गए आरोप अगर जूठे निकले तो वो मान हानी के कारवाई करेंगे प्रद्वान मंत्री परम आगर्णी नरेंर मोडी जी के द्वारा और हमारे प्रदेश के परम पुझी मुक्त मंत्री योगी आधितनाच जी के द्वारा हर बर्द के लोगों के लिए लोग कल्याणकारी योजनाय चलाई जा रही है और उन सभी जन लोग कल्याणकारी योजनाओं के लिए मैं जन जन तक इन योजनाओं को पहुचाने का कारे कर रही हूँ और विकास कारे जो मेरे द्वारा करवाई जा रहा हैं लेकिन हमारे बिदायक जी लगातार मुझे परिसान कर रहे हैं मेरे विकास कारों को प्रवावित कर रहे हैं यह पार्टी के कारेकरमों में जाने से रोकते हैं बिकास कारे में भी सिकाइट ने वर्या की डियम ने सिम्राना में इस्ति छट घाट करने रिक्षड किया बता दे जलादिकारी ने चट पूजा को शांधिपूर्ण और व्यवस्तित तरीके से मनाने के संबंद में अधिकारियों को अविशक दिशा निर्देश दिये साथ ही इसके लिए डियम ने सतावन अधिकारियों को मजिस्ट्रेट के रूप में तैनाद किया वही जलादिकारी ने चट पूजा स्थलो पर सीस्टीवी कैमरा अनिवारे रूप से लगाने का भिया अदेश दिया ये चट के तैयारियों के सम्मंद में हमारे घाटों पे सभी तर्यारिया चल रही हैं सभी हमारे घाटों पे साथ सफाई की विवस्ता एवं सभी अन्य विवस्ताओं की को देखने के लिए मैं और मेरी पूली टीम और कप्तान साब जो है सभी घाटों पर जा रहे हैं इसी की वर्दी में रील बनाना एक यूबक को भारी पढ़ गया बता दे एक यूबक दरोगा की वर्दी पहन कर रेडी ठेले वालों को धमकाते हुए इस्टेग्राम पर रील बना रहा था वही इस्थानिया लोगों की सूचना दिन के बाद तुरंद मौके पर पुलिस महुची पर यूबक को ग्रफतार कर लिया जमामले में एसपी का कहना है कि इस तरह से वर्दी पहन कर उत्तरप्रदेश पुलिस की छवी को धू मिलकर ना सही नहीं है यह परसो शाम को यह मंडी समिती रोड पर चौकिप लभारी मंडी समिती ने सूचना दी कि वहाँ पर एक उत्तरप्रदेश सुरक्षा के यूनिफॉर्म पहन कर एक आदमी वहाँ पर रील बना रहा है और कुछ ठेले वालों के साथ कुछ उनका समान ले रहा है उत्तरप्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही देशत दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखतर ही आज की खबर उत्तरप्रदेश सुरक्षा के लिए खबरों में पर रहा है